देश के कई हिस्सों में कोरोना वायरस के केसों में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। अगर रेवाड़ी जिले की बात करें तो जिले में भी आज चार नए पॉजिटिव केस सामने आए हैं। अब जिले में एक्टिव पॉजिटिव केसों की संख्या बढ़कर पंद्रह हो गई है। अब तक ग्यारह हज़ार चार सौ चार जिले में पॉजिटिव केस सामने आ चुके हैं। दोबारा बढ़ रहे कोरोना के केसों को देखते हुए सरकार ने फिर दोबारा सख्ती करने के निर्देश दिए हैं। जिलाधीश यशेंद्र सिंह ने अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि वो कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए जारी की गई गाइडलाइन का पालन कराएं। वहीं रेवाड़ी पुलिस मास्क पहनने और सामाजिक दूरी के संदेश को देने के लिए विशेष अभियान चला रही है। इस बीच हम आपको बता दें कि जिले में वैक्सीनेशन का कार्य भी तेजी से किया जा रहा है। 22 और 23 मार्च को जिला प्रशासन मेगा कैंप का आयोजन करने जा रहा है, जिस संबंध में जिलाधीश ने एक दिन पहले बैठक करके स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि वो वैक्सीनेशन का कार्य तेजी से करें और लोगों को वैक्सीन लगवाने के लिए जागरूक भी करें। डीसी ने पुलिस, नगर परिषद, स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि बिना मास्क घूमने वाले लोगों के चालान किए जाएं। उन्होंने सामाजिक कार्यों, जागरण मॉल, मेले में एसओपी का पालन कराने के भी निर्देश दिए हैं। डिप्टी सिविल सर्जन एवं नोडल अधिकारी डॉक्टर अशोक कुमार ने बताया कि जिला भर के सभी स्वास्थ्य केंद्रों पर टीकाकरण का कार्य किया जा रहा है। बुधवार व शनिवार को फील्ड के अस्पतालों में कोविड वैक्सीन नहीं लगाई जाएगी, क्योंकि उस दिन अन्य टीकाकरण का कार्य किया जाता है। उस दिन केवल नागरिक अस्पताल में ही कोविड वैक्सीनेशन का कार्य किया जाएगा। उन्होंने बताया कि जिले में सात हज़ार सात सौ सत्तावन हेल्थ वर्कर्स, पाँच हज़ार एक सौ पचास फ्रंट लाइन वर्कर्स, पैंतालीस से साठ वर्ष आयु तक के एक सौ तेरह नागरिकों और साठ वर्ष से अधिक आयु के चौदह हज़ार छः सौ चालीस बुजुर्गों को कोविड वैक्सीन लगाई जा चुकी है। डॉक्टर अशोक कुमार ने बताया कि पहली डोज लेने के बाद दूसरी डोज लेना बहुत ज़रूरी है। पहला टीका लगने के बाद दूसरी डोज कब लगेगी उसकी जानकारी फ़ोन पर दी जाएगी। उन्होंने कहा कि एक डोज लग गई है और दूसरी भूल गए तो ऐसी गलती नहीं करनी है। पहली और दूसरी डोज के बीच एक महीने का अंतराल जरूर रखें। दूसरी डोज लगने के बाद ही आपके शरीर में कोरोना के खिलाफ शक्ति विकसित हो जाएगी। आपको बता दें कि जिले के इकतालीस स्थानों पर टीकाकरण का कार्य किया जा रहा है। आधार कार्ड के जरिए ऑनलाइन पंजीकरण के बाद फिलहाल साठ वर्ष से अधिक उम्र वाले लोगों को ही टीका लगाया जा रहा है। प्राइवेट अस्पतालों में अगर कोई वैक्सीन लगवाता है तो उसके लिए दो सौ पचास रुपये प्रति डोज सरकार ने निर्धारित किया हुआ है। बहरहाल ये अच्छी बात है कि वैक्सीनेशन का कार्य तेजी से किया जा रहा है, लेकिन जरूरी है कि हम लापरवाही ना करें और लोग लापरवाही ना करें। इसके लिए पुलिस भी एक विशेष अभियान चला रही है। बीस मार्च से उन्नीस अप्रैल तक पुलिस के जवान फेस मास्क और सामाजिक दूरी का पालन कराने के लिए जगह-जगह मौजूद होंगे। रेवाड़ी एसपी ने कहा है कि जनता को जागरूक करने के साथ-साथ सख्ती से कार्रवाई भी की जाएगी। इस दौरान पुलिस फ्री मास्क भी वितरित करेगी और मास्क न पहनने वाले लोगों के चालान भी किए जाएंगे।